नमस्कार, वेलकम बैक, मैं सुनी दुवेदी, आपका इंगलिस मास्टर, एक वाशन से आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके इस फैब्रेट चैनल इंगलिस मास्टर कर, और इस समय हम आपको सिखा रहे हैं, रूट वर्ड से वोकेवल्ली कैसे तैयर की जाती है, इनकी सीखने का, वोकेवल्ली सीखने का सबसे आसान तरीका, और इस तरीका होता क्या है, इसमें हम आपको सिखाते हैं कि, एटमलोजी क्या होती है, तो बच्चों आपको पता है, एटमलोजी का मतलब होता है, origin and history of words, सब्दों की उत्पत्ति कैसे होती, सब्द बनते कैसे हैं, य कैसे हैं, this process is called etymology, जिसमें आपको सिखाते हैं, हमारे इस word का, root word क्या है, इस root word में, इसके पहले यानि कि, आपका prefix क्या जोड़ा गया है, और इस word के last में, इन्हें आपका suffix क्या जोड़ा गया है, बच्चों, this is the process of etymology, और ये word सीखने का सबसे आसान तरीका है, तो यह मेंनी की first focus करना है आपको अपने root पर, prefix पर और suffix पर, और जो हमें suffix होती है, वो बताती है, इस word का parts of speech क्या है, क्योंकि बच्चों, word के मेनी के साथ साथ उसका parts of speech जानना बहुत जरूरी होता है, और एक root से second verse बनते रहते हैं, एक prefix से कई verse बनते रहते हैं, और एक suffix से त secure जिसका मतलब follow होता है, और एक doulio जिसका मतलब suffer होता है, और एक caddo जिसका मतलब fall होता है, तो आई यह discuss करते हैं, कुछ important roots और उन पर आथारित आपकी words, तो बच्चों पहला word आपको है, sequel, अब देकिए sequel का मतलब होता है, बच्चों, sequel का मतलब होता है, following events, या लिट्रेयी वर्ग, बच्छों फॉल्ल इवेंट्स और लिट्रेयलि वर्ग्स का मतलब होता है, आने वाली घटनाएं या शाहिद्तिक रचनाएं सिकल कला पर देखावगा मूबी kा सिकल बनता है, बहुबरी का सिकल बनाता है, और बच्चों सीक्विन का मतलब होता है अब अब पर ऑडर एक वैवस्थित क्रम सीक्विन कलाता है कैसे बनाएगा सीक्विन का मतलब होता है फालू तो जो कीजिए एक के बाद फ़ा लगों करती रहती तो सिक्वेंस बन जाता है क्खथ बचोने क्ट आपको है आव से कि आपकिस का मतलब होता है Бचो आप से कूस का मतलब होता है डिशू अ डाइट अर यह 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 हैं इसुन लसम यह अब दो की बनाय कैसे गया सिर्क्विस फालो होता है और मिस आफ्टर है निकी जो चीजें इंसान के मृत्वार फालो की जाती है वो राइस हो संस्कार अंतिम संस्कार कराते हैं फ्यूरल बैंस करते हैं बच्व नेक्स बढ़ा आपको है आप से क्वेस इसका मतलब होता है फा फानिंग या है एकसिवली है जो लाइट या फ्लैटर हिए ए मतलब होता है चाप्रूस फानिंग इकसे स्ट्री पॉलाइट या फ्लैटर आप से कुष्ट के लाता है बनाया कैसे है ऑं मिस आफ्टर सी इसो और फालो इनिए फालों आफ्टर वह इंसान्न जो अपने बॉस कर पीछे पीछे चलता रहते हैं बहुत ते यसर एसर करता रहता है हो आप से कुछ्छ कर आता है है पच्छोन एक्षब्ग कर आपका सबस्रक्वेंट सब्सेक्वेंट मतलब होता है कमीं कि एवेंज कि यह कमिंग ऑफ्टरवार्स यह रिजल्ट यह निया कि जो चीज सबसे बाद में आती है वो हमारा coming events से coming after words क्या ले जेए गए आपर वो result पर रादाता है जैसे होता क्या बनाए कैसे बच्चों सब मिस अंडर होता है शुक्यमिस फालों फालो फालों अंडर जो सब आपको है डोलर डोलर में आपको रूट डोलियू है डोलियू में सफर होता है डोल में स्पैन होता है तो बच्छों डोलर का मतलब होता है पैन कि दर्द होता है या सारू या सो डबल आरड़ डबल पैन या सारू बर्शापस्पीस नाउन है। और डोलर में अस लगाने से एजिट्टिव बन जाता है और इसका मतलब फुल हो जाता है तो और डोल में इस पैन होता है तो यह हो जाता है पैन फुल या सारू-फुल कि जो चीजिए कष्ट कारक है दुखदाई है वो कहलाती है डुल्स है जिट्टिव है अगर दोल्फुल तो डुल में सोता पेन फुल से भी जिट्टिव है यह भी आपका होजाएगा पेन फुल या सारुफुल कस्ट कारख या दुखदाई दूलफुल गलाता है पच्छो नेक्ट वड़ आपका है कंडूल कंडूल बनाए कैसे ज़िए दूल मिस होता है सफर और कॉन मिस होता है तुगेदर यह जाता है तुगेदर यह निकिसी के साथ कस्ट सहना यह कह सकते है तुख सिंपहताईस यह निकि साहनबूती जटाना कंडूल करना होता है और कंडूल से कंडूलेस बना देता है जो कंडूल वर्भ है और कंडूलेस हो जाता है नाउन तो सिंपहताईस के नाउन बन जाता है सिंपैथी या expression of suffering इसे भी कह सकते हैं expression of something expression of suffering किसी के लिए आपके दुखी की अनभूत जो होती है वो condolence कलाता है दीखे जब किसी की death होती है तो लोग जाते हैं और condolence करते हैं क्या होता है? कौन मिस टुगेदर, डोल मिस सफर, सफर टुगेदर लोग दुखी है, आप भी जाकर के दुखी होते हैं, वो condolence कलाता है और condol work है पच्छो नेक्स रोड आपका है cadaver अब देखें, यहाँ पर रूट है, cadaver मिस फाल होता है तो cadaver का मतलब होता है corpse c-o-r-p-s-e पच्छो, corpse का मतलब होता है dead body अब देखें, यह cadaver, corpse कैसे, dead body कैसे बन जाता है पच्छो, cadaver का मतलब होता है fall तो यह लिए कि final fall जब कोई इंसान, कोई जानवर अंतिव वार प्रतिव पर गिरता है दुबारा उठने ही पड़ता है तो वो cadaver बन जाता है जाता है, corpse बन जाता है, dead body बन जाता है नश्वर आपका है, cadaver इसका मतलब होता है gaunt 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 या thin दूबला पतला, कैसे बनाने का cadaver मिस फाल होता है, तो किसी के स्वास्ते में जब लगातार फाल गिरावट होती रहती है तो वो cadaver बन जाता है, gaunt मिस डाउन होता है, decadent मिस होता है morally declined morally declined morally declined person, यह वे इंसान जिसका नैतिक पतन हो चुका हो वो decadent कराता है करना कैसे ज़्या, dem is down, cadaver is false और decadence adjective है बच्चो, decadence noun बन जाता है यह हो जाता है आपका morality के, किसी इंसान का नैतिक पतन decadence कराता है, सोज़े दिखी कितना आसान तरीका है वर्ड को सीखने का, यह सारे वर्ड में बस तीन रूट ले गई है, secure means follow होता है, डोलियो मिंसता पर होता है, academies follow होता है, बस कैसे learn करना secure follow होता है, तो SQL following events, यह literary work sequence proper order, upsequence funeral rights, obsequious, funny यह एक किसी polite, subsequent result, dollar pen, dollarous, bankful, objective है, condoled to suffer grief हो जाता है, यह noun हो जाता है, cadaver, corpse, dead body, cadaverous, gaunt, thin कर लाता है, decadent, morally declined person कर लाता है, और decadence बन जाता है, moral decay, तो दोस्तों, उमीद है, यह words आपको learn हो चुके होंगे, यह vocab, सीखने का जो सबसे नज्याब या आसान तरीका है, आपको समझ माचुका होगा, next video में कुछ और ऐसे important roots, important words आपके लिए के लिए आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, में कीजायों का जबधे, आपको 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 खोच्आप़ तेरो, के लिए रबधे औरram प Cities